नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का VANI PCS ACADEMY पे। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे उत्तर प्रदेश राज्य विशेष से जुड़े कुछ प्रश्नों के बारे में। यह दोस्तों अध्याय दो है, जिसमें हम लोग चर्चा करेंगे उत्तर प्रदेश के कृषि और पशुपालन के बारे में। यदि आप लोगों को जो है इसका पीडीएफ चाहिए तो आप लोग जो है टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है VANI PCS ACADEMY. चलिए अपनी इस प्रश्न की श्रृंखला को हम लोग शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपके समक्ष पहला प्रश्न है। पहला प्रश्न पढ़िए दोस्तों आप लोग आराम से। भारत में प्रारंभ हुई हरित क्रांति का लाभ सर्वप्रथम पंजाब एवं हरियाणा के साथ उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र को प्राप्त हुआ था? पहला ऑप्शन है पूर्वी उत्तर प्रदेश, दूसरा ऑप्शन है पश्चिमी उत्तर प्रदेश, तीसरा ऑप्शन है मध्य उत्तर प्रदेश, चौथा ऑप्शन है पूरे राज्य में। तो बताइए दोस्तों जो है हरियाणा और पंजाब के साथ जो है हरित क्रांति किस क्षेत्र में उत्तर प्रदेश में जो है लागू हुई थी? तो आप लोगों के समक्ष चार ऑप्शन है दोस्तों, जल्दी जल्दी बताइए। तो दोस्तों इसका जो है ऑप्शन नंबर जो है दूसरा सही है, यानी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जो है हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी पंजाब और हरियाणा के साथ उन्नीस सौ छाछठ में। कब? उन्नीस सौ छाछठ में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी पंजाब और हरियाणा के साथ पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। चलिए दूसरे प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। दूसरा प्रश्न आप लोगों के समक्ष है, निम्न में से किस फसल का उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश भारत में सर्वप्रमुख उत्पादक है, यानी उत्तर प्रदेश राज्य जो है किस फसल में सबसे ज़्यादा उत्पादन है? पहला ऑप्शन है चना, दूसरा ऑप्शन है मटर, तीसरा ऑप्शन है मक्का, चौथा ऑप्शन है गेहूं। तो इन चारों ऑप्शनों में से बताइए दोस्तों उत्तर प्रदेश जो है किस फसल का जो है सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है। आप लोगों के समक्ष चार ऑप्शन है दोस्तों। तो इसका दोस्तों ऑप्शन नंबर जो है चौथा सही है, यानी गेहूं उत्पादन में जो है उत्तर प्रदेश जो है सर्वप्रमुख उत्पादन, उत्पादन में जो है अपना स्थान रखता है। चलिए तीसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। तो आप लोगों के समक्ष चार ऑप्शन है, इन चारों ऑप्शनों में से बताना है कि कहाँ पे जो है उत्तर प्रदेश में, यानी भारत में देखें, उत्तर प्रदेश ही नहीं पूरे भारत में देखें तो प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। तो इन चारों ऑप्शनों में से आपको बताना है सही कौन सा है। पहला ऑप्शन है प्रयागराज, दूसरा ऑप्शन है कानपुर, तीसरा ऑप्शन है फैजाबाद, चौथा ऑप्शन है पंतनगर। तो दोस्तों इन चारों में से बताइए जो है कौन सा ऑप्शन सही है। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर जो है चौथा सही है, पंतनगर में देखें तो भारत में जो है प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। और कहाँ पे पड़ता था पंतनगर? तो यह जो है उत्तर प्रदेश में पड़ता था पहले। वर्तमान समय में देखें तो यह जो है पंतनगर जो है उत्तराखंड में पड़ता है, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, चौथे प्रश्न की ओर। चौथे प्रश्न की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? पहला ऑप्शन है जलोढ़, दूसरा ऑप्शन है काली मिट्टी, तीसरा ऑप्शन है लेटराइट, चौथा ऑप्शन है लवणीय मिट्टी। तो इन चारों में से बताइए दोस्तों जो है कौन सा मिट्टी उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है।
तो दोस्तों आप लोग जो है जल्दी जल्दी बताइए कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर जो है पहला सही है, यानी जलोढ़ मिट्टी देखें तो उत्तर प्रदेश में जो है सब सर्वाधिक पाई जाती है। क्यों जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है? तो देखिए गंगा, यमुना और उसकी जो सहायक नदियां हैं उन सभी नदियों द्वारा जो है गाद लाकर इकट्ठा किया जाता है। इसी कारण जो है सर्वाधिक मात्रा में उत्तर प्रदेश में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। चलिए पांचवें प्रश्न की ओर चलते हैं। पांचवा प्रश्न कहता है दोस्तों लाल मिट्टी पाई जाती है, यानी उत्तर प्रदेश में लाल मिट्टी कहाँ पे पाई जाती है? पहला ऑप्शन है आपका है आगरा मथुरा वाला क्षेत्र, दूसरा ऑप्शन है एटा मैनपुरी वाला क्षेत्र, तीसरा ऑप्शन है सीतापुर बाराबंकी में, चौथा ऑप्शन है मिर्जापुर और झांसी में। तो इन चारों ऑप्शनों में से बताइए दोस्तों, यदि आप लोगों ने जो है उत्तर प्रदेश या भारत का भूगोल पढ़ा होगा तो आप लोगों को पता होगा कि जो है लाल मिट्टी कहाँ पे पाई जाती है। इन चारों ऑप्शनों में से आप लोगों को बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो दोस्तों इसका जो है ऑप्शन नंबर चौथा सही है, मिर्जापुर और झांसी वाले क्षेत्र में जो है लाल मिट्टी पाई जाती है। या किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो यह जो है बुंदेलखंड पठार के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ठीक है, चलिए छठवें प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न छठवां प्रश्न भी है। छठवां प्रश्न कहता है उत्तर प्रदेश में बाराबंकी जिला किस विशेष खेती उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? पहला ऑप्शन है आम के लिए, दूसरा ऑप्शन है लीची, तीसरा ऑप्शन है अफीम के लिए, चौथा ऑप्शन है आंवला के लिए। तो बताइए इन दिए जो चारों ऑप्शन हैं इनमें से जो है बाराबंकी जिला जो है किस चीज़ के उत्पादन के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध है? तो इन चारों ऑप्शनों में से दोस्तों जो है इसका इसमें ऑप्शन नंबर आपका तीसरा सही है, अफीम उत्पादन के लिए जो है उत्तर प्रदेश का बाराबंकी जिला जो है सर्वाधिक प्रसिद्ध है। चलिए सातवें प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। सातवां प्रश्न भी आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इनमें से बताना है सातवें प्रश्न में निम्न में से कौन सा फसल चक्र पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? पहला ऑप्शन है धान मक्का गेहूं, दूसरा ऑप्शन है मक्का आलू गेहूं, तीसरा ऑप्शन है मक्का तोरिया गेहूं, चौथा ऑप्शन है कपास गेहूं मूंग। तो इन चारों ऑप्शनों में से बताइए दोस्तों कौन सा ऑप्शन सही है। आप लोगों के पास जो है पाँच सेकंड का समय है। यदि आप लोग जो है कृषि पढ़े होंगे भारत के अंतर्गत या उत्तर प्रदेश के अंतर्गत तो आप लोग बता सकते हैं। बताइए सातवें का दोस्तों कौन सा सही है, यानी पूर्वी जो उत्तर प्रदेश है उसके लिए फसल चक्र का पूछा है कि कौन सा फसल चक्र सबसे अच्छा होगा, तो बताइए। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, यानी धान मक्का और गेहूं जो है जो <clears throat> फसल चक्र है यह पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए जो है फसल चक्र सर्वाधिक उपयुक्त है माना जाता है। चलिए आठवें प्रश्न की ओर चलते हैं। आठवां प्रश्न है दोस्तों, मेथेनॉल उत्पादन में उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? पहला ऑप्शन है द्वितीय, दूसरा ऑप्शन है प्रथम, तीसरा ऑप्शन है तृतीय, चौथा ऑप्शन है चतुर्थ। तो इन चारों ऑप्शनों में बताइए दोस्तों कि मेथेनॉल उत्पादन में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है, वो भी भारत में। आठवां प्रश्न है दोस्तों, पाँच सेकंड आपको लिए ये समय मिल रहा है, बताइए कौन सा जो है सही है। तो आठवें की बात करें दोस्तों तो आठवें में देखें तो आठवें का जो है दूसरा ऑप्शन सही है, जिसमें मेथेनॉल उत्पादन में जो है उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान रखता है। चलिए नौवें प्रश्न की ओर चलते हैं। नौवें प्रश्न की बात करें तो यह भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। राज्य के किस फसल का अधिकतम अधिकतम विक्रय योग्य है? तो इन फसलों में से बताना है दोस्तों कि राज्य के किस फसल का अधिकतम कौन सा विक्रय विक्रय मूल्य योग्य है। पहला है गेहूं, दूसरा ऑप्शन है धान, तीसरा ऑप्शन है बाजरा, चौथा ऑप्शन है दलहन। तो दोस्तों इनमें से बताइए इन चारों ऑप्शनों में से जो है कौन सा ऑप्शन सही है। तो दोस्तों इसका बात करें तो सबसे ज़्यादा बिक्री योग्य जो है गेहूं है, यानी सबसे ज़्यादा गेहूं उत्पादन जो है उत्तर प्रदेश में भी होता है और सबसे अधिकतम जो है बिक्री योग्य फसल गेहूं भी है नौवें प्रश्न के हिसाब से। ठीक है, चलिए दसवें प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। दसवें प्रश्न की अगर हम लोग बात करें तो यह भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप लोगों के समक्ष है, आप लोग जवाब दीजिए इसका। पूछा है दसवें प्रश्न में, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला अमरूद उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है तथा जिसे जीआई टैग भी दिया जा चुका है, यानी कौन सा वह जिला है जो अमरूद उत्पादन करता है अधिक और जो है उस वहाँ के जो अमरूद उत्पादन है उसके लिए जो है उस जिला को जो है जीआई टैग भी दिया गया है, यानी एक भौगोलिक संकेतक भी दिया गया है। इसमें पहला ऑप्शन है सहारनपुर, दूसरा ऑप्शन है कानपुर, तीसरा ऑप्शन है इलाहाबाद, चौथा ऑप्शन है फतेहपुर। दोस्तों तीसरे ऑप्शन में आप लोग ध्यान रखिएगा जो है इलाहाबाद को आप देखें वर्तमान समय में तो प्रयागराज के भी नाम से जानते हैं। तो इन चारों ऑप्शनों में से बताइए दोस्तों कौन सा ऑप्शन सही है। आप लोगों के समक्ष जो है चार ऑप्शन है, बताना है कि कौन सा जिला अमरूद उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है और उसे जीआई टैग भी दिया गया है। तो दोस्तों इसका जो है ऑप्शन नंबर आपका दसवें का जो है सी सही है, इलाहाबाद यानी प्रयागराज जो है अमरूद उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है और इसे इसीलिए जो है जीआई टैग भी दिया गया है। चलिए ग्यारहवें प्रश्न की ओर चलते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ भी है। ग्यारहवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से किन फसलों के उत्पादन में जो है अग्रणी है? पहला ऑप्शन है गेहूं, गन्ना, आलू का। दूसरा ऑप्शन है गेहूं, आलू, मूंगफली का। तीसरा ऑप्शन है आलू, गन्ना, चावल का। चौथा ऑप्शन है गन्ना, कपास और आलू का। तो दोस्तों इन चारों ऑप्शनों में से बताना है कि उत्तर प्रदेश जो है किन फसलों के उत्पादन में अग्रणी है। तो यदि इसे यदि आप लोग ऑप्शन वाइज करना चाहेंगे तो कपास दोस्तों जो है उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक उत्पादन नहीं होता है, इसलिए चौथा ऑप्शन भी आपका कट जाएगा। बात करें चावल का तो चावल उत्पादन में जो है पश्चिम बंगाल जो है सर्वाधिक स्थान रखता है, इस हिसाब से यह भी जो है कट जाएगा। मूंगफली की बात करें तो मूंगफली दोस्तों इसका उत्पादन दोस्तों आपका होता है सबसे ज़्यादा देखें तो मध्य प्रदेश में होता है, इसीलिए यह भी ऑप्शन सही नहीं है। ठीक है, मूंगफली की बात करें तो वर्तमान समय में एक गाना चल रहा है कच्चा बादाम, देखें तो काफ़ी ज़्यादा जो है कच्चा बादाम गाना चल रहा है। बिहार में जो है मूंगफली, बिहार और पश्चिम बंगाल वाले क्षेत्र में मूंगफली को जो है कच्चा बादाम भी कहते हैं। पहला ऑप्शन की बात करें तो पहला ऑप्शन गेहूं, गन्ना और आलू का है। ठीक है, तो इन तीनों उत्पादन में जो है उत्तर प्रदेश अपना जो है अग्रणी स्थान रखता है, गेहूं में, गन्ना में, आलू में भी। ठीक है, अब चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, बारहवें प्रश्न की ओर। बारहवां प्रश्न है, कृषक को उचित कृषि मूल्य दिलाने हेतु तो उत्तर प्रदेश सरकार ने कहाँ पर कृषि पार्क स्थापित किए हैं? पहला ऑप्शन है लखनऊ, दूसरा ऑप्शन है सहारनपुर, तीसरा ऑप्शन है वाराणसी, चौथा ऑप्शन है उपयुक्त सभी। तो इन चारों में से दोस्तों बताइए, ये जो चारों ऑप्शन हैं इनमें से बताइए कहाँ पे जो है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जो है किसानों को जो है कृषि के लिए उचित मूल्य दिलाने के लिए जो है पार्क की स्थापना किया है। तो इसमें दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर जो है चौथा सही है, उपयुक्त सभी। लखनऊ में भी जो है कृषि कृषक पार्क की स्थापना हुई है, सहारनपुर में भी हुई है और वाराणसी में हुई है। इन तीन जगहों पे जो है कृषि पार्क की स्थापना की गई है। चलिए बारहवें प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। सॉरी दोस्तों, बारहवां देखा, चलिए हम लोग तेरहवें प्रश्न की ओर चलते हैं। तेरहवें प्रश्न की अगर हम लोग चर्चा करें, प्रदेश यानी उत्तर प्रदेश में पान उत्पादन के लिए कौन सा जिला विशेष रूप से प्रसिद्ध है? पहला है ललितपुर, दूसरा है झांसी, तीसरा है बांदा, चौथा है महोबा। तो इन चारों ऑप्शनों में से बताइए जो है कौन सा उत्तर प्रदेश का जिला पान उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो यदि दोस्तों आप लोगों ने बहुत ही नाम सुना होगा महोबिया पान के बारे में, तो महोबा जो है पान उत्पादन के लिए जो है सर्वाधिक प्रसिद्ध है। इस तरीके से तेरह का जो है चौथा सही हो जाता है ऑप्शन। ठीक है, चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, प्रश्न नंबर चौदह की ओर। प्रश्न नंबर चौदह है दोस्तों, उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र किस क्षेत्र के उत्पादन में शीर्ष स्थान नहीं रखता है? पहला ऑप्शन है गेहूं का, दूसरा ऑप्शन है आलू का, तीसरा ऑप्शन है गन्ना का, चौथा ऑप्शन है फूलों का। ठीक है दोस्तों, तो ये चारों ऑप्शन है। आप लोग ये यदि पिछले प्रश्न को ध्यान से देखा होगा तो आप लोगों को पता होगा कि कौन-कौन से उत्पादन में जो है उत्तर प्रदेश अपना शीर्ष स्थान रखता है। जिसमें अगर हम लोग देखें तो गेहूं में भी शीर्ष स्थान रखता है, आलू में भी जो है शीर्ष स्थान रखता है, गन्ना में भी जो है शीर्ष स्थान रखता है, लेकिन फूल फूलों के उत्पादन में जो है उत्तर प्रदेश जो है शीर्ष स्थान नहीं रखता है। अब बात करें फूलों का उत्पादन उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक कहाँ होता है, तो कन्नौज में होता है दोस्तों। कन्नौज को इतर की नगरी भी हम लोग कहते हैं, यानी सर्वाधिक उत्पादन जो है फूलों की देखें तो कन्नौज में होता है। वहाँ पे देखें तो इतर बनाने के लिए जो है फूलों का सर्वाधिक उपयोग किया जाता है। चलिए प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर चलते हैं।
प्रश्न नंबर पंद्रह है दोस्तों, उत्तर प्रदेश में अवनालिका अपरदन से प्रभावित जिला कौन सा है? पहला ऑप्शन है मेरठ, दूसरा ऑप्शन है गोरखपुर, तीसरा ऑप्शन है इटावा, चौथा ऑप्शन है फर्रुखाबाद। तो इन चारों ऑप्शनों में से बताइए जो है अवनालिका अपरदन में जो है सर्वाधिक प्रभावित कौन सा जिला है? प्रश्न नंबर पंद्रह दोस्तों कहता है। तो इसकी बात करें दोस्तों, प्रश्न नंबर पंद्रह यदि आप लोगों ने नदी का नाम सुना होगा दोस्तों, कौन सी नदी? आप लोग यदि जानते हो कि कौन सी नदी मालवा पठार से होकर बहती है तो उसके बारे में आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। यदि नहीं जानते हैं तो जो है इसके बारे में जान भी लीजिए। वहाँ से दोस्तों बहती है चंबल नदी। चंबल नदी की बात करें तो वह मालवा के पठार होते हुए, इटावा होते हुए यमुना में जाके मिल जाती है इटावा में, ठीक है। वो यह जो है अवनालिका अपरदन के लिए जो है सर्वाधिक प्रसिद्ध है, इसीलिए जो है इटावा भी पड़ता है वहाँ पे, ठीक है। उसी के क्षेत्र में इटावा पड़ता है, इसीलिए जो है इस अवनालिका अपरदन से सर्वाधिक जिला उत्तर प्रदेश का प्रभावित इटावा है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर सोलह की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर सोलह की बात करें तो उत्तर प्रदेश में मृदा, वायु मृदा अपरदन से प्रभावित क्षेत्र है। पहला ऑप्शन है पश्चिमी क्षेत्र, दूसरा ऑप्शन है पूर्वी क्षेत्र, तीसरा ऑप्शन है उत्तरी क्षेत्र, चौथा ऑप्शन है दोस्तों दक्षिणी क्षेत्र। तो इन चारों ऑप्शनों में से बताइए जो है वायु मृदा अपरदन से सर्वाधिक उत्तर प्रदेश का जो है सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन सा है। तो दोस्तों प्रश्न नंबर सोलह की अगर हम लोग बात करें तो पश्चिमी क्षेत्र जो राजस्थान से सटा हुआ क्षेत्र है वह जो है वायु मृदा अपरदन के लिए जो है सर्वाधिक प्रसिद्ध है। देखिए तो आगरा और मथुरा वाला क्षेत्र जो राजस्थान से सटे हुए हैं उन वो भी धीरे धीरे जो है मरुस्थल में परिवर्तित होते जा रहे हैं। इसका प्रमुख कारण है वायु मृदा अपरदन, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, प्रश्न नंबर सत्रह। प्रश्न नंबर सत्रह की अगर हम लोग बात करें तो निम्न में से उत्तर प्रदेश का किस फसल में सबसे बड़ा उत्पादन नहीं है? पहला ऑप्शन है आलू, दूसरा ऑप्शन है चावल, तीसरा ऑप्शन है गन्ना, चौथा ऑप्शन है गेहूं। इन चारों ऑप्शनों में से दोस्तों हम लोग दो बार इस प्रश्न को देख चुके हैं, तीसरी बार देख रहे हैं। इसमें जो है केवल ऑप्शन ही चेंज किया जा रहा है और जो है प्रश्न पूछने का जो है नज़रिया चेंज किया जा रहा है कि प्रश्न कैसे पूछा जा सकता है। तो इसकी अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो इन चारों ऑप्शनों में से आप लोग यदि जानते होंगे तो जो है चावल उत्पादन में जो है पश्चिम बंगाल जो है सर्वाधिक अपना स्थान रखता है, ठीक है। और बाकी जो तीन है उन तीनों में जो है आलू, गन्ना और गेहूं में जो है उत्तर प्रदेश उत्पादन में जो है सर्वाधिक स्थान रखता है अपना। चलिए प्रश्न नंबर अट्ठारह की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर अट्ठारह है दोस्तों, गेहूं में बौनेपन का जीन है। पहला ऑप्शन है ओपेक टू, दूसरा ऑप्शन है ओपेक ट्वेंटी, तीसरा ऑप्शन है नोरिक टेन, चौथा ऑप्शन है नोरिक ट्वेंटी। इन चारों ऑप्शनों में से बताइए कि गेहूं के बौने बौनेपन की प्रजाति का जीन कौन सा है। ये चारों ऑप्शन दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, आपसे प्रश्न में पूछे जा सकते हैं किसी भी एग्जाम में जो आने वाले आगामी एग्जाम है। प्रश्न नंबर अट्ठारह में बताइए दोस्तों कौन सा ऑप्शन सही है। तो इसका दोस्तों जो है ऑप्शन नंबर सी सही है, यानी चौथा तीसरा ऑप्शन सही है। नोरिक टेन जो है गेहूं के बौनेपन की प्रजाति है।
चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर उन्नीस की बात करें। प्रश्न नंबर उन्नीस है दोस्तों, उत्तर प्रदेश को कुल कितने पारिस्थितिकी क्षेत्रों में बांटा गया है? पहला ऑप्शन है अट्ठाईस, दूसरा ऑप्शन है पच्चीस, तीसरा ऑप्शन है बीस, चौथा ऑप्शन है सोलह। तो इन चारों में से बताइए दोस्तों जो है उत्तर प्रदेश को कुल कितने पारिस्थितिक क्षेत्रों में जो है बांटा गया है। आप लोगों को पाँच सेकंड मिलता है क्योंकि फैक्ट वाला प्रश्न है, इसमें आप लोग जो है गलत कर सकते हैं। तो बताइए दोस्तों कौन सा ऑप्शन सही है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर जो है तीसरा सही है, बीस, यानी जो बीस क्षेत्रों में जो है बीस पारिस्थितिकी क्षेत्रों में उत्तर प्रदेश को बांटा गया है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगले प्रश्न की बात करें दोस्तों तो प्रश्न नंबर बीस है, भारत में उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादक है। ऑप्शन नंबर ए दूध, ऑप्शन नंबर बी चावल, ऑप्शन नंबर सी केला, ऑप्शन नंबर डी दाल। तो इन चारों में से बताइए दोस्तों उत्तर प्रदेश जो है किस चीज़ के उत्पादन में जो है प्रथम स्थान रखता है, यानी अग्रणी सबसे आगे। आप लोगों के समक्ष चार ऑप्शन है, बताइए दोस्तों। तो इसका दोस्तों जो है ऑप्शन नंबर आपका ए सही है, यानी दुग्ध उत्पादन में या दूध उत्पादन में उत्तर प्रदेश जो है अग्रणी स्थान रखता है। क्यों रखता है? तो बात करें उत्तर प्रदेश में जो है सर्वाधिक पशुधन भी पाई जाती है, इसी कारण जो है इसी कारण जो है आपकी देखें तो दुग्ध उत्पादन में उत्तर प्रदेश अग्रणी स्थान रखता है। चावल में जो है पश्चिम बंगाल, दाल में मध्य प्रदेश, केरा में केला में बात करें तो आपके जो है आंध्रा वाले क्षेत्र में होता है सर्वाधिक, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर इक्कीस। प्रश्न नंबर इक्कीस की अगर हम लोग बात करें, उत्तर प्रदेश का महत्वपूर्ण नकदी फसल है। पहला ऑप्शन है आलू, दूसरा ऑप्शन है गन्ना, तीसरा ऑप्शन है गेहूं, चौथा ऑप्शन है दलहन। तो इन चारों में से बताइए कि उत्तर प्रदेश का महत्वपूर्ण नकदी फसल कौन सा है। तो इसमें अगर दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो गन्ना जो है उत्तर प्रदेश का जो है सर्वाधिक अग्रणी फसल है, यानी जो नग, नकदी फसल की बात करें तो गन्ना जो है सर्वाधिक है, ठीक है। अब मीलों की बात करें तो मीलों में पूछ लेता है कि किस राज्य में जो है सर्वाधिक चीनी मिलें हैं, तो उत्तर प्रदेश का जो है दूसरा स्थान है चीनी मिल में। पहले स्थान पर दोस्तों आपका महाराष्ट्र पड़ता है। कौन सा महाराष्ट्र पड़ता है? नहीं बॉम्बे पड़ता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर बाईस की बात करें। प्रश्न नंबर बाईस में अगर हम लोग देखें तो निम्न में से किस दलहन फसल का क्षेत्र उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है, यानी दलहन दाल उत्पादन वाले क्षेत्र में की बात करें तो उत्तर प्रदेश में किस दाल का जो है सर्वाधिक उत्पादन होता है। आप लोगों के समक्ष जो है चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है मूंग का, दूसरा ऑप्शन है अरहर का, तीसरा ऑप्शन है मटर का, चौथा ऑप्शन है चना का। इन चारों में से बताइए किसका जो है उत्पादन सर्वाधिक होता है उत्तर प्रदेश में। तो इन चारों में दोस्तों आपका जो है ऑप्शन नंबर बात करें प्रश्न नंबर 22 का जो है डी सही है, चना उत्पादन में जो है उत्तर प्रदेश यानी चौथा ऑप्शन सही है। चना उत्पादन में जो है उत्तर प्रदेश यानी दलहन में देखें तो दलहन में चना उत्पादन में उत्तर प्रदेश जो है सर्वाधिक स्थान रखता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर तेईस की बात करें तो प्रश्न नंबर तेईस कहता है कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक है। पहला ऑप्शन है पूर्वी उत्तर प्रदेश में, दूसरा ऑप्शन है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, तीसरा ऑप्शन है मध्य उत्तर प्रदेश में, चौथा ऑप्शन है बुंदेलखंड वाले क्षेत्र में। तो इन चारों में से बताना है तो कि उत्तर प्रदेश में जो है कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक कहाँ पर है। तो दोस्तों बताइए, ये लोग ये चार ऑप्शन आपके समक्ष हैं, इन चारों में से बताइए कौन सा सही है। तो दोस्तों जहाँ पे जो है हरित क्रांति की जो है शुरुआत हुई थी वहाँ पे बात करें तो वहीं पे जो है कृषि की जो है सर्वाधिक उत्पादकता, श्रम उत्पादकता देखी जा सकती है, जिसमें आपका पड़ता है पश्चिम उत्तर प्रदेश। और बात करें तो पंजाब और हरियाणा वाला क्षेत्र भी जो है कृषि श्रम उत्पादकता में सर्वाधिक है, वह जो है वहाँ पंजाब और हरियाणा के अंतर्गत आता है, लेकिन हम लोग देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में पश्चिमी उत्तर प्रदेश इसके अंतर्गत आता है। चलिए प्रश्न नंबर चौबीस की बात करें तो प्रश्न नंबर चौबीस अगर हम लोग देखें तो उत्तर प्रदेश के में सीमांत कृषक कहा जाता है, यानी किसे जो है उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक कहा जाता है। पहला ऑप्शन है एक एकड़ से कम भूमि वालों को, एक हेक्टेयर से कम भूमि वालों को, दो हेक्टेयर से कम भूमि वालों को, तीन हेक्टेयर से कम भूमि वालों को। तो इन चारों ऑप्शनों में से आपको जांच करके बताना है कि सीमांत कृषक जो है किसे कहेंगे इन जो है भूमि के आधार पर, ठीक है। तो इस प्रश्न की अगर हम लोग बात करें तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आपके LEKHPAL में भी आ सकता है, क्योंकि यह जो है नाप उद्योग से संबंधित मामला है। तो आप लोग जो है देख सकते हैं, इसको बता सकते हैं। तो इसको बताइए इसमें कौन सा जो है ऑप्शन सही होगा दोस्तों। तो इसका ऑप्शन नंबर जो है आपका दूसरा सही होगा। एक हेक्टेयर से कम भूमि वाले क्षेत्रों को जो है सीमांत कृषक कहते हैं, यानी जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि है वो जो है सीमांत कृषक में गिने जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर 25 की अगर हम लोग बात करें, उस जनपद को चिन्हित कीजिए जिसमें जानवरों के लिए पॉलीक्लिनिक नहीं है। पहला ऑप्शन है लखनऊ, दूसरा है झांसी, तीसरा ऑप्शन है मुजफ्फरनगर, चौथा है गोरखपुर। तो इन चारों में से बताइए दोस्तों जो है जानवरों के लिए जो है पॉलीक्लिनिक नहीं स्थापित किया गया है। प्रश्न नंबर 25 पे पहुंचे हैं। अभी जो है आपको मिलेंगे दोस्तों 20 प्रश्न, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न ऐसे ही बनेंगे जो कृषि से संबंधित है। आप लोग वीडियो को जो है अंत तक देखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है। जिसमें प्रश्न नंबर 25 की अगर हम लोग बात करें तो इसका जो है ऑप्शन नंबर जो है आपका दोस्तों बी सही है। झांसी वाले क्षेत्र में बात करें तो जो है जानवरों के लिए जो है पॉलीक्लिनिक नहीं स्थापित किया गया है, ठीक है।
चलिए प्रश्न नंबर 26 की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर 26 की बात करें तो उत्तर प्रदेश में खरीफ फसल की बुआई होती है। खरीफ दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा, खरीफ जिसमें हम लोग फसलों को तीन भागों में बांटते हैं, रबी, खरीफ और जायद। तो पूछा है खरीफ की फसल बुआई कब होती है। पहला ऑप्शन है जनवरी फरवरी के दौरान, दूसरा ऑप्शन है अप्रैल मई के दौरान, तीसरा ऑप्शन है जून जुलाई के दौरान, चौथा ऑप्शन है अक्टूबर और दिसंबर के दौरान। तो चार ऑप्शन है, दस सेकंड आपको मिलते हैं, आप लोग जवाब दीजिएगा जो है कि इनमें इन चारों में से कौन सा ऑप्शन है जिसमें जो है खरीफ की बुआई होती है। तो दोस्तों इसका जो है प्रश्न नंबर 26 का बात करें तो जून और जुलाई के दौरान खरीफ की फसल की जो है बुआई की जाती है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर 27 की अगर हम लोग बात करें तो प्रश्न नंबर 27 काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारत में उत्तर प्रदेश जिस पैदावार का सबसे बड़ा उत्पादक है वह है। ऑप्शन नंबर एक यानी खाद्यान्न में, ऑप्शन नंबर दो तिलहन में, ऑप्शन नंबर तीन है दोस्तों आपका दलहन में, ऑप्शन नंबर चार है मसाले में। तो इन चारों में बताना है कि उत्तर प्रदेश किसके उत्पादन में जो है प्रथम स्थान रखता है। तो काफ़ी आसान प्रश्न होगा, काफ़ी लोगों को पता भी होगा। खाद्यान्न जो है फसल उत्पादन में जो है उत्तर प्रदेश सर्वाधिक अग्रणी यानी पैदावार में सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है भारत के अंतर्गत। खाद्यान्न उत्पादन में सबसे नंबर वन पर उत्तर प्रदेश ही है। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 28 की अगर हम लोग बात करें तो प्रश्न नंबर 28 की अगर हम लोग बात करें तो आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? पहला है लखनऊ, दूसरा है प्रतापगढ़, तीसरा है रायबरेली, चौथा है हमीरपुर। इन चारों में से बताइए जो है आंवले का उत्पादन जो है कहाँ पे सर्वाधिक होता है उत्तर प्रदेश के अंतर्गत। तो इसमें जो है प्रतापगढ़ में बात करें तो सर्वाधिक जो है आंवले का उत्पादन होता है। काफ़ी लोगों को जो है यह प्रश्न पता होगा, इसीलिए इस प्रश्न में जो है ज़्यादा समय नहीं लेते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना लागू की गई थी। प्रश्न नंबर उनतीस है। ठीक है, पूछा है प्रश्न में उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना लागू की गई थी। पहला ऑप्शन है 2002 में, दूसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ बयासी में, तीसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ बहत्तर में, चौथा ऑप्शन है उन्नीस सौ बानवे में। तो इन चारों में से आप लोग बताइए कौन सा ऑप्शन सही है जिस वर्ष जो है किसान बही योजना को जो है लागू किया गया था। तो इसमें अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों प्रश्न नंबर उनतीस की अगर हम लोग चर्चा करें तो इसका जो है ऑप्शन नंबर चौथा सही है। उन्नीस सौ बानवे में जो है किसान बही योजना जो है लागू की गई थी। आप लोग इसे ध्यान रखिएगा, यह जो है कई परीक्षाओं में पूछा गया है और आगे भी पूछा जाएगा, क्योंकि आगे दो तीन परीक्षाएं हैं जिनमें यह जो है पूछा जा सकता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगले प्रश्न में बात करें तो प्रश्न नंबर दोस्तों है आपका तीस, प्रश्न नंबर तीस के अंतर्गत अगर हम लोग चर्चा करें तो कौन सा शहर बागों का नगर के नाम से प्रसिद्ध है? यानी बागों का नगर, नवाबों का नगर, ये सब की अगर हम लोग बात करें तो एक ही जो है आपका पड़ता है। लेकिन चलिए इसमें ऑप्शन आप लोग देख लीजिए। पहला है प्रयागराज या इलाहाबाद, दूसरा है कानपुर, तीसरा ऑप्शन है लखनऊ, चौथा ऑप्शन है शाहजहांपुर। तो इन चारों में से बताइए बागों के नगर के नाम से किसे जाना जाता है, यानी किस जिला को हम लोग जो है बागों के नगर के नाम से जानते हैं। तो इसमें बात करें दोस्तों तो इसका ऑप्शन नंबर तीसरा सही है, लखनऊ को जो है बागों का नगर, नवाबों का शहर इस नाम से जो है जाना जाता है। चलिए प्रश्न नंबर जो है हम लोग इकतीस को देखते हैं। प्रश्न नंबर इकतीस की अगर हम लोग बात करें तो लखनऊ उनचास प्रसिद्ध किस्म है, यानी बात करें तो एक जीन, एक प्रजाति की जो है जीन है जिसे हम लोग लखनऊ उनचास की नाम देते हैं। तो बताइए जो है वह किस जो है प्रजाति की जीन है, यानी किस फसल की, यानी किस फल की जो है जीन है। आप लोगों के समक्ष चार ऑप्शन है, चलिए देखते हैं इन ऑप्शनों को। पहला ऑप्शन है नाशपाती का, दूसरा ऑप्शन है आड़ू का, तीसरा ऑप्शन है लीची का, चौथा ऑप्शन है अमरूद का। इन चारों में से बताइए कि लखनऊ उनचास जो है किसकी प्रसिद्ध किस्म है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसमें जो है आप लोग समय लीजिएगा क्योंकि जो है यह प्रश्न की अगर हम लोग बात करें तो यह प्रश्न दोस्तों जो है काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और कई परीक्षाओं में पूछा गया है। तो इसकी बात करें दोस्तों तो इसका ऑप्शन नंबर जो है डी सही है, यानी चौथा अमरूद का जो है प्रसिद्ध किस्म है लखनऊ उनचास। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है हम लोगों का, कल्याण सोना एक किस्म है। ऑप्शन नंबर पहला है चावल का, ऑप्शन नंबर दूसरा है मक्का का, ऑप्शन नंबर तीसरा है गेहूं का, ऑप्शन नंबर चौथा है ज्वार का। तो इन चारों में से बताइए जो है कल्याण सोना जो है किसकी प्रसिद्ध किस्म है। यदि आप लोग जानते हो तो बताइए, नहीं जानते हो तो दोस्तों इसको बताते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर तीसरा सही है, गेहूं का जो है प्रसिद्ध किस्म है कल्याण सोना। चलिए प्रश्न नंबर तैंतीस की ओर चलते हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर तैंतीस की अगर हम लोग बात करें तो प्याज के छिलके उतारने पर आंसू आते हैं क्योंकि प्याज निष्कासित करते हैं। मतलब जब प्याज को हम लोग छीलते हैं तो उससे जो है कुछ अम्ल निकलते हैं, उन अम्ल का नाम बताना है। आप लोगों के समक्ष चार ऑप्शन है। पहला है सल्फोनिक अम्ल, दूसरा ऑप्शन है डाइसल्फाइड अम्ल, तीसरा ऑप्शन है अमीनो अम्ल, चौथा ऑप्शन है कार्बनिक अम्ल। इन चारों में से बताइए दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यह आपका साइंस से भी संबंध रखता है। तो इसकी अगर हम लोग बात करें, इसमें देखें तो इसका ऑप्शन नंबर दोस्तों डाइसल्फाइड अम्ल जो है इसका ऑप्शन सही है। इससे प्याज, जो प्याज हम लोग छीलते हैं तो उससे निष्कासित होता है डाइसल्फाइड अम्ल, जिससे जो है जो प्याज छीलते हैं उनके आंख में जो है आंसू आने लगती है। चलिए प्रश्न नंबर हम लोग चौंतीस की तरफ चलते हैं। प्रश्न नंबर चौंतीस की बात करें तो मटर की पत्ती विहीन जाति है, यानी प्रजाति जाति जो भी कह लीजिए है, ठीक है।
पहला ऑप्शन है आर्किल, दूसरा ऑप्शन है आज़ाद मटर वन, तीसरा ऑप्शन है अपर्णा, चौथा ऑप्शन है यल 116। इन चारों में से बताइए दोस्तों मटर की कौन सी प्रजाति है जो पत्ती विहीन होती है। प्रश्न नंबर चौंतीस है दोस्तों। तो प्रश्न नंबर चौंतीस में जो दोस्तों जो है आपका ऑप्शन नंबर सी सही है, अपर्णा जो है एक मटर की प्रजाति है जो पत्ती विहीन प्रजाति के रूप में जानी जाती है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर पैंतीस की अगर हम लोग बात करें, प्रश्न नंबर पैंतीस है मानवीय चमत्कार प्रजाति है, सॉरी दोस्तों मालवीय, मालवीय चमत्कार प्रजाति है। पहला ऑप्शन है मटर की, दूसरा ऑप्शन है अरहर की, तीसरा ऑप्शन है मूंग की, चौथा ऑप्शन है गेहूं की। इन चारों में से बताइए मालवीय चमत्कार जो है किसकी प्रजाति है। आप लोगों के समक्ष जो है दस सेकंड मिलेगा, आप लोग जवाब दीजिए। काफ़ी अच्छा प्रश्न है जो कई परीक्षाओं में लगातार पूछे जाते हैं। ठीक है, तो प्रश्न नंबर पैंतीस की अगर हम लोग चर्चा करें तो दोस्तों अरहर की एक प्रजाति है जिसे हम लोग जो है मालवीय चमत्कार प्रजाति के नाम से हम लोग जानते हैं। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर जो है छत्तीस की अगर हम लोग बात करें तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ भी है। 1903 में, में भारतवर्ष की प्रथम चीनी मिल स्थापित की गई थी। पहला ऑप्शन है प्रतापगढ़, दूसरा ऑप्शन है प्रतापपुर, तीसरा ऑप्शन है मवाना, चौथा ऑप्शन है बलरामपुर। तो इन चारों में से बताइए जो है भारत में जो है प्रथम चीनी मिल कहाँ पे स्थापित की गई थी। तो आप लोगों को जो है दस सेकंड मिलेगा क्योंकि प्रश्न काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कई परीक्षाओं में पूछा गया है। आप लोग जो है ध्यान से सोच के इसका जवाब दीजिए। तो इसकी दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो इस प्रश्न में 1930 में जो है प्रतापपुर में जो है चीनी मिल की जो है स्थापना की गई थी। ठीक है, प्रथम चीनी मिल। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर सैंतीस की अगर हम लोग चर्चा करें। प्रश्न नंबर सैंतीस है, कृषि मूल्य आयोग की स्थापना की गई थी, यानी किस वर्ष में की गई थी। पहला ऑप्शन है 1955 में, दूसरा ऑप्शन है 1965 में, तीसरा ऑप्शन है 1970 में, चौथा ऑप्शन है 1973 में। इन चारों ऑप्शनों में से आपको बताना है कि कृषि आयोग की जो है स्थापना किस वर्ष हुई थी। तो आप लोगों के समक्ष चार ऑप्शन है, प्रश्न कई बार पूछा गया है, आप लोगों को पाँच सेकंड मिलेगा, यदि आप लोग पढ़े होंगे तो तुरंत जवाब देंगे। इसकी बात करें दोस्तों इस प्रश्न नंबर सैंतीस में तो इसका ऑप्शन नंबर जो है बी सही है, 1965 में जो है कृषि मूल्य आयोग की स्थापना की गई थी। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर अड़तीस की बात करें तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। सुप्रसिद्ध अंगोरा ऊन किससे प्रसाद प्राप्त किया जाता है? पहला ऑप्शन है भेड़ से, दूसरा ऑप्शन है बकरी से, तीसरा ऑप्शन है खरगोश से, चौथा ऑप्शन है जंगली पशु से। तो इन चारों में बताना है कि जो अंगोरा ऊन है वह किससे जो है प्राप्त किया जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, एक दो परीक्षाओं में पूछा गया है, जिसे आप लोग जो है ध्यान से जवाब दीजिएगा। दोस्तों आप लोगों को दो सेकंड में ये सब सवाल कर सकते हैं यदि आप लोगों को आता होगा। तो इसकी बात करें दोस्तों तो यह जो है खरगोश की, खरगोश की जो है एक प्रसिद्ध प्रजाति की ऊन है, जिसे जो है अंगोरा ऊन के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है। ये इसीलिए जो है अंगोरा ऊन जो है या खरगोश से प्राप्त किया जाता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर हम लोग बात करेंगे अड़तीस, देखिए उनतालीस की बात करेंगे। प्रश्न नंबर उनतालीस में देखें तो भारतीय पशु चिकित्सा विज्ञान और अनुसंधान संस्थान अवस्थित है। पहला ऑप्शन है बरेली में, दूसरा ऑप्शन है मथुरा में, तीसरा ऑप्शन है करनाल में, चौथा ऑप्शन है पटना में। तो बताइए कहाँ पे जो है भारतीय पशु चिकित्सा विज्ञान और अनुसंधान संस्थान स्थित है। प्रश्न नंबर उनतालीस दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, या उत्तर प्रदेश विशेष से संबंधित है, जो कई परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है, ठीक है। तो इसकी बात करें दोस्तों प्रश्न नंबर उनतालीस में, तो बरेली में जो है भारतीय पशु चिकित्सा विज्ञान और अनुसंधान संस्थान जो है अवस्थित है बरेली में, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर चालीस की तरफ चलते हैं। प्रश्न नंबर चालीस की अगर हम लोग बात करें तो किसान दिवस मनाया जाता है। पहला ऑप्शन है उन्नीस नवंबर को, दूसरा ऑप्शन है तेईस नवंबर को, तीसरा ऑप्शन है ग्यारह दिसंबर को, चौथा ऑप्शन है तेईस दिसंबर को। इन चारों में से आपको बताना है कि बताइए जो है किसान दिवस जो है किस दिन को मनाया जाता है। काफ़ी अच्छा प्रश्न है जो है दिवस से संबंधित है, पूछा भी जा सकता है और कई परीक्षाओं में पूछा भी गया है। तो इसका दोस्तों ऑप्शन नंबर जो है डी सही यानी चौथा सही है, तेईस दिसंबर को जो है किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। चलिए प्रश्न नंबर इकतालीस की अगर हम लोग बात करें तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ भी है। तो इकतालीस में देखें तो उत्तर प्रदेश में शस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या कितनी है। पहला ऑप्शन है पाँच, ये दोस्तों वन पॉइंट मत समझिएगा, पहला ऑप्शन है पाँच जलवायु प्रदेशों में, दूसरा है सात जलवायु प्रदेशों में, तीसरा है नौ जलवायु प्रदेशों में, चौथा है ग्यारह जलवायु प्रदेशों में। तो इसमें बताइए जो शस्य जलवायु उत्तर प्रदेश का है उसे जो है कितने प्रदेशों में बांटा गया है। इससे पहले हम लोगों ने देखा था कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्रों के बारे में, जिसे हम लोगों ने बीस भागों में बांट के देखा था। कितने भागों में दोस्तों? बीस भागों में बांट के देखा था। यह जो है जलवायु क्षेत्रों की संख्या बताने को कह रहा है, इसे भी ध्यान दीजिएगा। तो नौ जो है जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है उत्तर प्रदेश के कृषि शस्य जलवायु क्षेत्रों के, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर बयालीस को देखते हैं। प्रश्न नंबर बयालीस दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण है। भारतीय दलहन शोध संस्थान स्थित है। पहला ऑप्शन है आगरा में, दूसरा ऑप्शन है फैजाबाद में, तीसरा ऑप्शन है कानपुर में, चौथा ऑप्शन है झांसी में। तो बताइए दोस्तों कहाँ पे जो है स्थित है भारतीय दाल शोध संस्थान स्थित है या उत्तर प्रदेश में ही स्थित है। चार ऑप्शन है आप लोगों के समक्ष है, काफ़ी अच्छा जो है प्रश्न है, ठीक है। इसका जो है ऑप्शन नंबर तीसरा सही है, कानपुर में जो है भारतीय दलहन शोध संस्थान जो है स्थित है। काफ़ी अच्छा प्रश्न है जो परीक्षाओं में लगातार पूछा जाता है। चलिए प्रश्न नंबर तिरालीस को देखते हैं। <clears throat> प्रश्न नंबर तिरालीस की बात करें तो ट्राइसेम एक कार्यक्रम है। कौन सा कार्यक्रम है यह बताना है आपको। पहला है ग्रामीण विकास का, दूसरा है औद्योगिक विकास का, तीसरा है शहरी विकास का, चौथा ऑप्शन है सुरक्षात्मक तैयारियों का। इन चारों में से बताइए जो है ट्राइसेम एक कार्यक्रम है, यानी कहाँ पे जो है यह कार्यक्रम लागू होता है। तो काफ़ी अच्छा प्रश्न है, योजना से संबंधित प्रश्न है, ठीक है। तो इसका बात करें, इसमें ऑप्शन नंबर पहला सही है, ग्रामीण क्षेत्र में जो है ट्राइसेम कार्यक्रम चलाया जाता है। चलिए प्रश्न नंबर जो है चौवालीस को देखते हैं। प्रश्न नंबर चौवालीस की अगर हम लोग बात करें, ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष किसके अधीन बनाया जाता है? पहला ऑप्शन है भारतीय रिजर्व बैंक के, दूसरा ऑप्शन है नाबार्ड के, तीसरा ऑप्शन है कृषि मंत्रालय के, चौथा ऑप्शन है ग्रामीण विकास मंत्रालय के। तो बताइए ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष जो है किसके अंतर्गत जो है किसके अधीन बनाया जाता है, यानी वह जो है किसके अधीन रहता है। इन चारों में से बताइए दोस्तों। काफ़ी अच्छा प्रश्न है जो है परीक्षाओं में कई बार पूछा भी गया है। जिसमें बात करें तो दोस्तों नाबार्ड के अंतर्गत जो है ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष की जो है स्थापना की जाती है, की गई है, वह जो है नाबार्ड के अंतर्गत आती है। नाबार्ड की स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना नाबार्ड की उन्नीस सौ बयासी में हुई थी, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रश्न नंबर पैंतालीस है दोस्तों। कंचन एक उन्नत किस्म है, बताना है किसका जो है उन्नत किस्म है। पहला ऑप्शन है अंगूर का, दूसरा ऑप्शन है आंवले का, तीसरा ऑप्शन है अमरूद का, चौथा ऑप्शन है आम का। तो बताइए इन चारों में से जो है कंचन जो है किसका प्रसिद्ध किस्म है। काफ़ी अच्छा प्रश्न है क्योंकि कृषि से संबंधित कई बार पूछ लिए जाते हैं प्रजातियों के बारे में। जब कुछ नई प्रजातियां खोज होती हैं तो उनको भी पूछ लिया जाता है या कभी मिलान के लिए पूछ लिया जाता है कि कौन सी किसकी प्रजाति है, ठीक है। तो इस प्रश्न की बात करें तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, जिसमें यह आंवले की प्रजाति है, जो कंचन उन्नत किस्म है या जो है आंवले की प्रजाति है। चलिए अब हम लोग अपने आखिरी प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर जो है छियालीस दोस्तों, लास्ट प्रश्न है हम लोगों का कृषि और पशुपालन से संबंधित में, जिसमें बात करें छियालीस में तो भारतीय साग सब्जी अनुसंधान संस्थान स्थित है। कहाँ पे स्थित है? पहला ऑप्शन है मुंबई में, दूसरा है जबलपुर में, तीसरा है वाराणसी में, चौथा है मऊ में। तो इसमें बताना है साग सब्जी जो है, साग सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ पे स्थित है? उत्तर प्रदेश में ही है। उत्तर प्रदेश की बात करें तो आ, आप लोग तीन और चार ऑप्शन देख सकते हैं, क्योंकि पहला तो आपका होगा नहीं क्योंकि हम लोग यूपी स्पेशल पढ़ रहे हैं, दूसरा ऑप्शन भी आपका होगा नहीं क्योंकि जबलपुर मध्य प्रदेश में पड़ता है, तीसरे और चौथे में आपको जो है गड़बड़ा सकते हैं। तो बात करें इसका जो है ऑप्शन नंबर जो है तीसरा सही है, वाराणसी में जो है साग सब्जी अनुसंधान संस्थान स्थित है। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोगों ने देखा उत्तर प्रदेश से संबंधित कृषि और पशुपालन से संबंधित सभी छियालीस प्रश्नों के बारे में, जो जहाँ से जितने भी प्रश्न बने थे पिछले वर्षों में उन सभी परीक्षाओं में जो है पूछे गए थे उनको इस प्रश्न में रखा गया है, जो आगे पूछे भी जा सकते हैं। तो आप लोग जो है इस वीडियो को पूरा देख लिए के लिए धन्यवाद और जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।